हेलो गाइज, वेलकम बैक टो नदर वीडियो, कैसे हैं आप सब लोग, मेरा नाम है रिश्चाप फ्रॉम मैंस्कॉर्ट्स टॉट कॉम और आज मैं एक और रियक्शन वीडियो लेकर आए हूँ आप लोग के लिए और इस बार मैं रियक्ट कर रहा हूँ देसी जिम रिव्यूज के सत्यनन रहा के होम जिम को तो ये वेस्ट पैंगाल के अंदर है ये लड़का और इसके पास भी एक छोटा सा होम जिम है जैसे कि मेरे पास है बट इसके पास बहुत लंबी रेंज आफ प्रॉट्स की लाइन है तो हम दोनों सेम ही काम करते हैं यूज के आए और मैं कहीं भी अटकता हूं तो फिर मैं उससे लेता हूं और वो मुझसे लेता है तो हम एक तरह की से काम करते हैं और यह जो होम जिम टूर इसने डाला थोड़े दिन पहले काफी लंबा टूर है यह 16 मिनिट का टूर है और बहुत सारे रेंज आप मैं मेरे को नीडेट है मैं क्लटर नहीं करना चाहता अपने होम जिम को और मेरे पास साथ आठ चीजे हैं जो की एपसलूट बैस्ट है अपनी कैटिगरी के अंदर यह वीडियो आपको लोगो ज़रूर देखना चाहिए आपको भी मोटिवेशन मिलेगी इससे और अगर इसका पूरा देना आपको बिकस्केश मैं रियालिजिक मैं इस ओम जिम का अफ्चली कभी एक टॉर बना यह तो एक कर के देखते हैं आप इस वीडियों एक्वेट नहीं तो बेल्ड़ इस ज़रूरत नहीं है तो बिल्ड़ अट वाड़ी शूच में ज़रूरत नहीं है त इस वीडियों प्राइस इस प्राइस भी बढ़ गया काफी दाना यह एक स्कॉट रेक में यह फिर चाथ पे है आ उससे पर मैंने जो एक स्कॉर्ड एक स्वाट नहीं है इस पर चाहाँ चाहा था इस सबसे पहले मेरा पहला जुर था खाफ है वह एक है तो इस वाफ्वाट सब्सक्राइब करते हैं और अगर जो पावरिफ्टिंग करता है वो बंदा इन पावरिफ्टिंग करता है यह काफी अधा stiff बार्बल्स होते हैं और लोडिंग एपसिटिंग की बहुत जाद होती है इसवएसे आपको 10,000 रुपे का बार्बल उपर जो मिल रहा है वो 220 लगबख किलो का वेट होल्ड कर सकता है बड़कि नीचे वाले बार्बल्स है तो काफी अच्छी टैंसल और यह कम से कम 900 किलो तक वेट को होल्ड कर सकते हैं विदाउट अबेंड तो इस वएसे प्राइस जादा जाता है सबसे नीचे वाला ब्लैक ऑक्साइड जो बिता रहा है कि मैं बहुत जादा यूज़ करता हूं इस वएसे यह रस्ट जादा हो रहा है क्योंकि ब्लैक ऑक् के अंदर आ रहे हैं तो यह इंप्रूफ कर रहे हैं को दीर दीर एक अच्छी कोटिंग होती है फ्लैक जिंक से भी और यह ऑटो मोबाइल इंडस्ट्री के अंदर काफी ज्यादा यूज़ की जाती है वाइकल्स के उपर और यह उससे उपर वाला जो बार्बल है लीवे का सब्सक्राइब करता है तब मैंने खाइदा था था इन वार्बल्स को मैं बिसक्री यूज़ने के रोड्स एक चुलिए पांसो शैसो रपए मैं आजा कि इस प्रस्ट कर चुगी है ब्लूब यह बस रखी हुई है क्योंकि दोस्पेस था लिए लिए नो पर बार्बल यह सेम शूज मेरे पास हुए रेक्रिलर के उंटा विद्व डाला हुआ है नहीं हमने सेम टाइम पर खड़ी देटे दोना यह मेरे काफी टाइट फीट होता है थोड़ा से एक साइज बढ़ा लेता तो बेटर होता है और यह एक साइज बढ़ा आता है नौ नंबर है मेरा बाता ग्राउंट से खनेक्टेट रहते हो तो यह अच्छा होल देता है आप कोई भी सथस के ऊपर खड़े होगे तो यह पहनों के डेटलिफ्ट में तो काफी अच्छा होल देगा तो दूसरे शूज होते हैं तो जोड़ा स्किट कर जाते हैं आप एक फ्लैट शू भी ले सब्सक्राइब करें तो वह स्कॉर्ट शूज है यह डेटलिफ्ट शूज है स्पैसिफ्ट यह मैं आपका जो कर रहा हूं तो उसमें आपको डेटलिफ्ट शूज की जरूद नहीं है उसके बाद सूब में जरूद होती है वाइट खोलते हो ना पैरों को तो फिसर दखते ह सब चीज में लगा के रखता हूं सुन्द लगए है यह बैट्स वगर लटका के अच्छा लगा है कि अच्छी कंपनी है जिम ऐसे से इसकंदर स्पेशली पावर लिफ्टर्स के लिए बहुत अच्छी कंपनी का स्ट्राप है फिर मेरे पास इतने सारे सारे बैस्टें बैं वार जादा किज आते हैं और तूटे एंगा अगर आपके बस दून है यूँ एद इसकी बात करें यहां पर मेरे पास दो संपेंग रॉप्स एक स्पीड रोप है और यह और यह और यह अच्छा सजा रख है काफी बड़ी ब्लाइन है पर दिए अच्छा सजा रख है काफ एक दिर माई नहीं पहले मैंने इसका रखेंग रहा है लोग डबल प्रॉंग बैल्ट की उसाई की पैन आप छोड़ रहे हैं यहां से लेकि यहां तक दीजार बैसिकली बॉक्सिंग राफ मैंने जितने बॉक्सिंग खरे ते उनके साथ मुझे यह एक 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 बॉक्सिंग अगर करता है उनको लिए है मैं ज्यादा यूज नहीं करता है इसके पर मैंने बश्राइब इसके बाद की मेरे पास रहे हैं सेम कंपनी अब आपको अच्छे हैं इस तरह है तो वेट लिफ्टिंग निजिव्स अच्छी है और नाइन आइन आइन पर यह तरह है तो वेट लिफ्टिंग में mm का कोई दिक्कत नहीं होती है अगर आप वेट लिफ्टिंग करते हैं तो नाइन में के भी आप पर्चेस कर सकते हैं वह आपको ज्यादा रिबाउंड फूर्ज देंगे और आपके नी ज्यादा एक वार्म ट्राइगी तो 7 mm के अच्छे होते हैं 2300 रुपे तक के मैक्स तुमैक्स अगया लिए यह हैं ग्रिपर्स मेंने भी पचेस कर रखे हैं और मैंने भी इसके उपर डिटेल ट्रिव्यू बना रखा है सबका कमबैशन करके बताया है इसके पास एक जो अलग चीज है जो मेरे पास यसा में नहीं है वो है पीच में ज जिसकी लोटिंग कपैसिटी है कम्रेस करोगे तो आप 200 LPS तक की है ज्यादा ही है उससे भी सो यह सबसे महेंगा ग्रिपर है और स्टडी यह टूटेगा भी नहीं यह उठाया है जो 300 LPS का हैंग्रिपर बहुत अच्छी होने चाहिए आप आम रैसलिंग करते हो तो फिर ऐस इस वीडियो हम लोगों को बहुत माज़ा है उसके बात अगर हम बैंच की बात करें इस बेंच के मैंने अभी अभी एक रिवी बनाया है कि कितना वेकार है यूनो हम लोग होम जी में लिट्रली इसको यूज करना एक दम भी प्रफर नहीं करते हैं लिट्रली अवाइड इ इसके रिवीज में बढ़ेते हैं सबको अच्छी लगी रेंग्स और सब 3-4,000 रुपे की बैंच है फ्लाइट के इंडर है और फोल्ड भी उजाती है नीचे से आपको बहुत सरे वीडियो मिल जाएगे यहां के देखने ना वाइट इसको लेने के वांदा योगा मैट एक्साइज मैट लेने की जुड़त नहीं आपको आपके बॉड़ी में ज़्यादा लगता नहीं है और आप एक अच्छा फ्लोडिंग हुरून रहा है और जहां प अब कोई mobility exercise करनी है बैट के stretching करनी है तो ग्रास मैट पर कर सकते हैं तो इवाफो मैट सबस्ते मैट साते हैं मदलब 6-7-8 पीस आपको सिर्फ 500 रुपे 600 रुपे में मिल जाएंगा Amazon पर बहुत ही पतले मैट होते हैं उस पे निशान मन जाते हैं अगर आपने डंबल रखा भ पाई थे उसको रिटन किया फिर मैंने बुल रॉक के यह वाली मैट मगवा लिए इंटर लॉकिंग वाले यह 15 mm के तिकने से और बहुत अची से इंटर लॉकिंग होते हैं आप इसको डेट लिट भी कर लेता हूं यह तस से मस नहीं होते हिलते ही नहीं है तो मैं आगर आप को सब्सक्राइब तो या तो आप क्रम रबर टाइस लगा लिजे वरना ऐसे इंटर लॉकिंग मैट्स लगा लिजे अपने होम जिम के अंदर यह वीडियो में ने देखी द्रीट प्लैटफर्म की जैसे बनाया इसने तो मैट जो थे ना उस जगे इसने रबर मैट लगा दियो ते एक्चुलिव मैं जब आप किसी कांपणी से खड़ेद होगे डादेट प्लैटफर्म तो वुट भी अच्छी क्वालिटी की होगी औ तो अगर आप भी अपने घर के अंदर डाटफर्म बना रहे हो एक छोटे स्पेस के अंदर अगर आप नहीं अफॉर्ट कर सकते अठारा उन्हें से अरफ़ेगा डाटफर्म आता है तो वुट ले आई है उसके साइड में आप क्रम प्रबर टाइस लगा लिजें बोटी व सिंगल पेर को रहा है इसका हैंडल पीजी सी वाला ही है इसके उपर रिशा प्रम में स्कॉट जिम रिव्यू एक विडियो बना के बोलेते कि यह एक दाम उसलिस है इस तो कि मेरे वाला मत करता है जो पॉइंट बोलेते कि यह ऐसे रैटल करते है वह साच है बट यह पोस्ट करते हूंगा आप लोग देखेंगे कि डेफिनेटल यूजबल एंड मैं लिक्टरी हर दिन अट्रीस तीन से चार एकसराइज दिन डंबल करता हूँ रैटल करते हैं बट आपको अंसिर्फ फील एक दम में नहीं होता है उसके बाद तो यह डंबल मैंने भी अमेज बहुति कि अह clipping है ट्रीन्ग करते हैं ठीक है तो अगरगर आप आप को यडिंग करती है ट्रा ल हरी है तो को यूकि ऊघिया जा रहा है तो शो जो जा रहा है तो इस वह से मुझे फंक्शनल नहीं लगते हैं और मैंने डिटन कर दिये और इसके उपर बात की थी पर उसने खुद खरीदें और उसको सही लग रहे हैं तो इसलिए वो यूज कर रहा है बट मेरे को पसंद नहीं है और अच्छी में और अच्छी में पीठे ही लगा दिया दिदा इस जालेंज प्रेट्स पर्ची में यह सब के वाज यह होते हैं तो इन बांपर प्लेट्स का यूज करता हो थे वाज पड़िया है श्रेमें के लिए ने में पटा मोता है और आपके फ्लोडिंग को भी काम डाविघ होता है गूर से बांपर अगर आपको 200-200-300 kg तक का वजन लोड करना है और स्कॉच करनी है तो फिर बंबा प्लेट्स आपको रिस्ट्रिक्ट करेंगे कि इतनी जाधा लोडिंग पैसेट ही नहीं होती इसलिए लोग मैटल प्लेट्स चूज करते हैं पावर लिफ्टे के अंदर जहां पर वह साढ़े 300-300 तक का वजन लोड कर लेते हैं इतनी जाधा प्लेट्स आप बंबा प्लेट्स के अंदर लोड नहीं कर वाओगे और यह लिवे की प्लेट्स हैं सबसे सस्ती बंबा प्लेट्स हैं 28,000 रुपे में लग बग इसके पूरा सैट आ जाता है 150 kg और अगर आप 80 का लोगे तो वह 43,000 का पढ़ेगा बुल्रॉक का और मेंगा पढ़ता है 55-57,000 रुपीस का डिफ्रेंस यह है कि लीवे के अंदर जो फिनिश दे रहे हैं वह काभी फेड़ आउट है और वहां पे आपको मैट फिनिश मिल रही है और अच्छी क्वालिटी की फुल रबर प्लेट्स मिल बुल्रॉक के अंदर तो इस वही से प्राइस डिफ्रेंस आता है तो मैं भी लेता हूं तो बंबा प्लेट्स को तो इसके लिए लगेंगी इसके बाद बात करते हैं अबाउट माई पुल अपबार यही ब्रैंड आएगा हजार उपे इंदर करता हूं दोर्वे पुल अबार मत लीजेगा वाल मौंटेड पुल अबार ही लीजेगा वह अच्छे रहते हैं देख रहो है आप हैंडल कुट आवा उस तरफ से फोम निकली हुए है यह बेकार है दिवार के इतने पास है आप इस पर लटोगी कैसे आप उपर जाओ भी जैसे हुए अच्छा नहीं है यह मेरे दोर्वे पुल अपर लिया है तो मैं डोर्वे पुल अच्छा है इतने सारे मुल्टी ग्रिप यह आपको एक कोतर सका है यहां बहुत सिर्फ भाल को टेस्ट जाए ज़िधा आ प्लावार की खोज सकते हैं ayunth tegan अग्या in जिए यह भी पुल अपर सिर्फ तीन हजार रुपए रहा है बहुत सहरा है बहुत सहरा है − सहरा है तो तीन दर में आप ले सकते हैं पुछ अप करने के लिए और कैलिस्टनिक साइज करने के लिए तीन तीन बॉक्सिंग बैग भाई सब्सक्राइब तो अच्छी कॉलिटी के बैक्स हैं आप कितने भी पंच करिए वह पंचर नहीं होगा उसके बाद थ्री फीट हार्ट बॉक्सिंग बैग जो मैंने फिल्ट करीदा था यह मैंने अमाजन से डिरेक्ली फिल्ट करीदा था इस लिट्री थी बेस्ट प्राइस एक्साइड करता है लोगों अच्छा तो बता दिया प्राइस बताते हैं साथ साथ यहां पर एक और बार्स में नीशे पड़े हुआ है यहां पर थोरे सब्सक्राइब और इस रूम का जो में हाइलाइट है इस पुली सिस्टेम फॉम लिवया फिट्म से लो मैं लो पुली होता है अभी उपर लटका हुआ है तो इसके अंदर नहीं है सिर्फ उपर हाई पुली मिल रहा है आपको और अभी ना माजन वाली वीडियो के इंदर में बताया था उसकी जो स्कॉट रैक्ती उसके बैंट टैक्स ते रखे थे तो रखे तो रजिस्टेंस बैं तो नीचे आप रजिस्टेंस बैंट बान लो या उपर बान लो तो वह बिल्कूर सेंट भी कि तरह ब्याइब करेंगा पर यहां पर आपको प्लेट लगानी पड़ेंगी वेट के लिए वापर रजिस्टेंस बैंड का जो रिस्टेंस है उसके उसके खिलाव जाके उससे ने पनेगे यहां पे की कि ठोक के एक आकेश्मेंट्ट मैं फिर आक की चोडी हैंडल से और लंबा वहला फूल-पूल आपका लैट फूल लॉड़ अगूल ओई लिए यह जुग यह एक ट्रिसेफ होग ईज्छीए यह जो आपका यहां पर मेरे पास मैंने देखी नहीं है यहां पूरा एक पुली एरिया है यहां पर मैं आइवोट से कुछ अवर मिसिंग है जितनी भी एक्साइज कर लेता हूँ पर लोपुली कुछ एक्साइज करता हूँ यहां पर लोपुली हो जाए तो अभी आम जहात पर आ चुके है जैसे मैंने आव लोगों को बोला था है अब यह हैट क्यों कह रहा है वह थोड़ा सा वॉबल करता है ठीक है वही सेम दिक्कत इसके अंदर भी थी वॉबल करता है जब आप पारबल रखते हो और यह तो फिर यह थोड़ा ठीक है बट हमने जो जिम्स के अंदर देखा है उसके ऊपर यूशेप होता है ठीक है उसके उपर बारबल रखा होता है आप जब उठा के स्कॉट करने जाते हो ना तब तक वह ऐसे घिल जाता है कभी कभी ऐसे हो जाता होगा अगर आप यूज करा है आपने तो उसे वापस से लेकर आना पड़ता है तो आपने देखा वह स्कॉट रेक काफी ज़्यादा स्टेबल रहती है वाल मांटेट स्कॉट रहती है यह भी बिलकुल रहती है जहां से आप उठाओगे वैसे ही देने वाली है यह दूसरा जो इसने पोल है इसके उपर इसने व यह ऐसा आया था इसने वेंदिंग रही है जो पड़ रहे हैं जो फिर बारीश पड़ धार्व दूप पड़ रहे हैं रहाँ राइव फिर नीजेग ग्यार आप बूल पड़ चाहिए इस तरफ इस तरफ अगर थोरा सा आ जाए यहां पर हमारा एम देखी नीधी पहले रहे ह यह लखी हुई इसके पास आप बिलोगे में से बहुत सारे लोग यह कुछ अधान के जपार एक से सिमिलर लगेंगे पट यह उससे सिमिलर नहीं है विकर यह मैंने बेसिकली एक लोकल बंदे से लिया है मेरे को सिर्फ तीन चार हादार रुपार था पासरादी से विलिब तो में यह भी खादा था मुझे यह नहीं पटा कि इस बंदे रहा है यह मैंने उससे खादा था यह उससे लोकल बंदे से मैंने बस चछत बहीं आप दिया बढ़ शेख पावर रैंग भाई फ्री स्टेंडिंग बॉक्सिंग बैक्स फिर भी सही रहते हैं जो यह लटकाने वाले होंगे ना तो आपको जगे पड़े कि कहां पे आप छेद करो तो यह स्टैंड इसका लग से आता है आपको जास चैन इसको पर टाइ कर देनी है स्टैंड को पहले पर दिवार कंदा फिक दिखाया और मैंने इसके उपर जैसे आपको रियक्शन दिया अगर आपको इस किसी भी प्रोट के उपर थोड़ी कंफ्यूजन है कि मेरे को यह लेना चाहिए अफर यह लेना चाहिए कौन सी कोटिंग का बारबल लेना चाहिए कौन सी नलिंग होने चाहिए मेरा यह यह य रेक्शन वीडियो चाहिए मुझसे तो आप में वो कमेंट बॉक्स इंदर लिख दीजिए किस यूट्यूबर की होम जिम का रेक्शन में लेकर आए मुझला बाई टा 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 टू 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 आए झाओ टू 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 टू।